हेलो दोस्तों, MOBILOGRAPHY के इस नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है। हम टॉक शो में आज हम बात करने वाले हैं Himangi जी से, Himangi Bapat, जो mumbai के पास में एक कॉलेज में प्रोफेसर हैं और वो बहुत ही अद्भुत तरह की फोटोग्राफर हैं। आज कुछ दो साल के साथ वो, I mean it's been two years now कि वो ग्रुप से जुड़ी हुई हैं और उनकी जो एक्सपेरिमेंट है, उनकी जो photography है वो बहुत अद्भुत है। साथ ही wildlife करती हैं वो। ओके, अब wildlife कैसे करती हैं mobile photography में, तो she captures you know this thing butterflies और उनके आसपास जो फॉरेस्ट काफी है, ट्रीज काफी हैं, तो वो वहां पे जो insects उनको मिलते हैं, flies मिलती हैं और जो बहुत सारी चीजें उनको कैप्चर करती हैं। और उन्होंने मोबाइल में भी काफी एक्सपेरिमेंट किए हैं, मोबाइल बदले हैं अपने, और हर मोबाइल के साथ में उनकी photography भी बदलती गई और हमको मजा आता गया। रिसेंटली उन्होंने अभी एक गजब की सीरीज पे काम किया है, आप भी जानेंगे तो आप भी हैरान होंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वाकई दौड़ चले आएंगे ग्रुप की तरफ देखने के लिए वो सीरीज। हम्म, तो हम सबसे पहले उनका स्वागत कर लेते हैं। Himangi जी, आपका टॉक शो में स्वागत है।
नमस्ते। आपको भी आशीष जी नमस्ते और दर्शकों को भी नमस्ते।
बहुत अच्छा लग रहा है। हम लोग बहुत दिनों से कोशिश में थे कि रिकॉर्डिंग कर पाए, मगर किसी ना किसी कारण से ये हो नहीं पा रही थी, मगर आज ये हो पा रही है।
हाँ।
और हम Himangi जी से जानेंगे उनका थोड़ा सा बैकग्राउंड, photography की तरफ वो कैसे आकर्षित हुई, वो प्रोफेसर हैं, क्या पढ़ाती हैं और photography से वो किस तरीके से रिलेट होता है, वो कैसे उनको फायदा देता है, हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे। तो Himangi जी, पहला सवाल प्लीज आप हमको ये बताइए कि photography की शुरुआत कैसे हुई आपकी, क्या बैकग्राउंड था, और अब जबकि ये एक passion है, आप उसको लगातार फॉलो कर रही हैं, इतना टाइम डिवोट करती हैं, हमें इस जर्नी के बारे में प्लीज बताइए।
आ, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूंगी कि photography का शौक सारे आ, शायद मुझे पिताजी से आया है। तो हम इंदौर के रहने वाले हैं और उस समय बहुत कम लोगों के पास कैमरा हुआ करता था, लेकिन मेरे पिताजी के पास था और मैं हमेशा उनको फोटो खींचते हुए ध्यान से देखती थी। तो मैं पूछती भी थी कि ये मुझे चाहिए, मगर वो मुझे मना करते थे ये कह के कि ये बहुत महंगा शौक है, तो इसको ऐसे ही मैं तुम्हारे हाथ में नहीं दूंगा। लेकिन मुझे याद है कि कई बार मैंने चोरी छुपे उनका कैमरा लेके अपने अगल बगल में गार्डन में तस्वीरें खींची है और फिर रोल धुल के आने के बाद मुझे बड़ा डर लगता था कि अब तो मेरी भी धुलाई पक्की है। <laughs> तो वहाँ से ये जर्नी शुरू हुई, होते होते और एडवांस कैमरे आते गए और ये photography जो है थोड़ा सा उसको स्टॉप लगा, लेकिन after marriage I came to Mumbai और ये सबर्ब है mumbai का बोईसर, तो यहाँ पे I live in a township, so यहाँ हरियाली बहुत है, यहाँ चिड़िया, प्रकृति, पेड़ पौधे, इन सब बहुत सुकून वाली जिंदगी है हमारी, जो लोग समझते हैं mumbai की जिंदगी वैसी ये है नहीं। और फिर धीरे धीरे जब हाथ में मोबाइल आया, मोबाइल के बाद में जब उसमें कैमरा आया, तो जिसको कहते हैं ना एक ख्वाबों को पर लग गए। तो उसके बाद ये जर्नी शुरू हुई, उससे फोटो लेना, खींचना। लेकिन एक बात कहूँ तो इसमें कुछ ऐसा गोल या ऑब्जेक्टिव नहीं था, ये बस एक passion था जो मुझे पसंद था, हॉबी थी और मैं इसको कर रही थी।
ओके, <clears throat> तो ये आगे परवान कैसे चढ़ा, जिसको आपने कहा कि ना पर लग गए, ओके फाइन, बट मतलब हाउ दिस ग्रू एक्चुअली, कि ना आपने क्या चीजें कैप्चर करना शुरू किया और फिर उसमें क्या चीजें ऐड होती गई, वो बताइए।
आ, सर एक्चुअली मोबाइल जब से हाथ में आया तब से photography तो शुरू हो गई थी और मैं काफी फोटोज फेसबुक पे भी डालने लगी थी। तो बहुत सारे फ्रेंड्स कहते थे कि तुम अच्छा क्लिक करती हो। फिर मेरी एक दोस्त ने मुझे इस ग्रुप से जोड़ा और जब ग्रुप से जोड़ा और मैंने जब लोगों का काम यहाँ पर देखा तो जिसको कहते हैं ना ये हॉबी जो है इसके साथ साथ इसमें एक डायरेक्शन भी आ गई कि अब मुझे समझ में आने लग गया, क्योंकि इस ग्रुप में इतने अच्छे लोग हैं जो कहने के लिए टेक्निकली भी साउंड है, कहने के लिए कुछ आम लोग भी है, हाउसवाइफ्स भी है, तो कुछ ऐसे लोग भी है जिनका photography से शायद कोई रिश्ता ना भी है, लेकिन उनके क्लिक्स देख के, इतने वंडरफुल क्लिक्स की, अ, मुझे वो देख के ना ये थोड़ा-थोड़ा फर्क फिर रियलाइज होने लगा कि मैं कहाँ कम पड़ रही हूँ या कहाँ मुझे और काम करने की जरूरत है या मैं किन चीजों पे फोकस कर सकती हूँ। अब अगर मैं देखूँ तो मैं लैंडस्केप्स बहुत कम ट्राई करती हूँ और मेरा ज्यादातर जो फोकस है वो मैक्रो photography पे होता है, फूल है, पत्तियाँ है, कीड़े मकोड़े, insects है, इन सब पे। लेकिन जब मैं लोगों के देखती हूँ फोटोज तो मुझे समझ में आता है कि ये ऐसा एंगल शायद मैं सोच नहीं सकती थी, तो मुझे इसको ट्राई करना है। फिर ये नई चीज है, ये मैंने आज तक क्यों नहीं किया, ये मुझे करना है। तो मैं अगर कहूँ ना तो मेरी ये जर्नी दो साल पहले तक की और इन दो सालों की, इसमें बहुत डिफरेंस है, क्योंकि इन दो सालों में मुझमें बहुत चेंज आया photography में। मैं लोगों की चीजें देख के समझने लगी और सर एडिटिंग के बारे में तब तक मैं नहीं जानती थी, सिर्फ मुझे इतना पता था कि मैं फोटो को क्रॉप कर सकती हूँ, लेकिन उसके आगे भी एडिटिंग की जो इतनी बड़ी दुनिया है ये मैंने इस ग्रुप में आके देखी, क्योंकि आपके यहाँ पे इससे रिलेटेड हमने बहुत सारे वर्कशॉप्स या आप जैसे कभी-कभी ट्यूसडे की थीम देते थे, तो ये मेरे लिए नई चीज थी कि रूल ऑफ थर्ड क्या है, फिर उसको गूगल पे ढूंढना। फिर मैं, मुझे लगता है आपको परेशान भी किया है कई बार फोटोज डाल के आपको टैग करके कि सर क्या मेरा फोटो कॉम्प्लाई हो रहा है आपकी थीम के साथ, फिर आप कहते थे नहीं अभी इस पे और काम कीजिए। फिर वो देखा, मोनोक्रोम देखा, फिर लाइट एंड शेड के इफेक्ट देखे। तो ये सब चीजें मुझे नहीं लगता कि मैं लाइफ में अगर ऑन माय ओन होती तो मैं कहीं किसी वर्कशॉप में जाती या किसी ग्रुप से जुड़ती और ये टेक्निकलिटीज में सीखती, लेकिन इस ग्रुप में अगर कहा जाए ना तो फ्री में मैंने सब कुछ सीखा।
तो सीखा, <clears throat> देखा और फिर मुझे ये समझ में आया कि मुझे अपनी किन चीजों पे काम करना है। तो बस इस तरह से सर ये जर्नी, लेकिन पिछले दो साल में जो है इसमें बहुत बड़ा चेंज आया।
जी, ये जान के वाकई बहुत खुशी हुई है। आप क्या पढ़ाती हैं एक्चुअली, और वो जो आप पढ़ा रही होती हैं स्टूडेंट्स को, क्या वो आपका photography में किसी तरीके से काम आता है?
आ, सर एक्चुअली मैं मैनेजमेंट स्टूडेंट हूँ, इंदौर देवी अहिल्या विश्वविद्यालय से ही मैंने किया है मैनेजमेंट में। तो मेरा स्पेशलाइजेशन जो है वो है प्रोडक्शन एंड मटेरियल्स मैनेजमेंट। तो वो एक टेक्निकल फील्ड है, मैकेनिकल फील्ड है अपने आप में। और अब मैं यहाँ पे मैंने जब पढ़ाना स्टार्ट किया कॉलेज में, तो यहाँ का मैनेजमेंट का फील्ड को अगर मैं photography के साथ रिलेट करूँ तो एक ही चीज है सर जो मुझे समझ में आती है, वो है कि आप अपनी हॉबी को भी passion की तरह जब लेते हो और आप अपनी स्टडीज को भी जब तो वो जो एकाग्र चित्त आपको होना पड़ता है, चाहे वो आपकी पढ़ाई हो या कोई भी काम हो। जैसे मैंने आपको कहा, जब तक हॉबी थी, सीरियसनेस नहीं था, तब तक जैसे मन आया वैसे क्लिक्स हो रहे थे, लेकिन जब उसको एक डायरेक्शन मिली तो ये सेम चीज मैं मैनेजमेंट में भी कहती हूँ कि सबसे पहले मैनेजमेंट जो होता है वो सेल्फ मैनेजमेंट है। तो आप खुद से शुरुआत करते हैं, तो photography में भी ये डायरेक्शन मिली, वैसे ही पढ़ाई में भी बच्चों को मैं यही कहती हूँ, एस्थेटिक है, चीजों को देखने का नजरिया है, हम चीजों को किस तरह सही कर सकते हैं, उसमें कहाँ गलत हो रहे हैं, दूसरों को देखकर सीखना। तो ये चीजें मुझे लगता है सर ओवरऑल कॉमन है, चाहे पढ़ाई हो चाहे photography हो।
MOBILOGRAPHY ने जैसे आपको बहुत इंस्पायर किया आपने बताया, तो क्या अभी कुछ एकदम से इंस्टेंटली आपको कुछ याद आ रहे हैं क्या नाम या फोटोग्राफ्स जिन्होंने आपको वाकई इंस्पायर किया और उसके कारण आपके photography में और चेंज आया?
सर आ, हमारे ग्रुप में सबसे पहले तो मैंने जिनसे सीखा है तो आपसे और डीवी सर से, क्योंकि दिग्विजय जी हुए, आप हुए। सर मैंने आपसे एक चीज सीखी है कि आप अपने नॉलेज को अपने तक नहीं रखते, आप शेयर करते हैं। आप अगर हम पूछे तो हमें गलतियां दिखाते हैं, और जैसे मैंने कहा कि आपको कई बार तंग भी किया, सर ये फोटो ठीक है या नहीं, तो आप उनको ठीक करना। सर यूजुअली क्या होता है, कोई हो सकता है कि बहुत स्किल्ड हो, नॉलेजेबल हो, but I can not match up with his skills. तो मुझे कोई ऐसा चाहिए जो मुझे ये भी दिखा सके कि वो गैप क्या है और वो गैप को मैं कैसे फिल कर सकती हूँ। तो मेरे लिए गुरु अगर कहा जाए तो आप है, दिग्विजय जी है। और सर अगर ग्रुप में अगर मैं बाकी लोगों के नाम लूँ तो पुनीता जी का काम मुझे अच्छा लगता है, जितने शेड्स वो दिखाती है, या अविशा सर मेरे लिए वो इतनी एज वाइज अगर मैं देखूं तो वो इतनी छोटी लड़की माइंड ब्लोइंग पिक्चर्स डालती है, तो मुझे उसका काम पसंद आता है। अमिताभ जी का काम पसंद आता है बहुत। फिर सर सुनील पारीक जी का काम बहुत अच्छा लगता है, हाडा जी उनका काम पसंद आता है। और सर आज जिनको पीओटीडी मिला है मिलेना, वो बहुत कम डालती है फोटोज, लेकिन वो जब भी डालती है सर मेरा ध्यान उनके फोटोज पे जरूर होता है। तो ये लोग हैं जिनको यस एंड मुझे I like her work very much and इन सब लोगों को देख के मैं ज़रूर सोचती हूँ, उनके फ़ोटोज़ देख के मैं सोचती रहती हूँ कि ये मुझे नहीं सूझता था शायद, या मैं इसको इस तरह से कैप्चर नहीं कर सकती थी।
या she is from Russia.
तो ये सब देख के ना सर बहुत मतलब जिसको कहते हैं ना अच्छा लगता है, बहुत uh, ऐसा इंस्पिरेशन मिलता है कि शायद कभी मैं भी इनकी तरह कुछ ऐसे क्लिक्स कर पाऊँ जो आउटस्टैंडिंग लगे।
ओके अच्छा अब हम बात करेंगे उस लेटेस्ट आपकी सीरीज़ की। अभी दर्शकों आपको हम बताएँ कि Himangi जी ने एक पिछले दो महीने लगाए हैं इसके ऊपर और वो काम कर रही हैं कैटरपिलर्स के ऊपर, butterflies के ऊपर और फ्रॉम द वेरी इंसेप्शन मतलब वो जहाँ से शुरुआत हुई उसकी तो वो वहाँ से इन्होंने ना उसके पिक्चर्स लेना शुरू किया, उसको लगातार डेली ऑब्जर्व किया और दो महीने आई मीन 54 डेज़ अभी शायद रिसेंटली जिन्होंने फ़ोटो डाला है तो उसके ऊपर तो वो ना 54 डेज़ से लगातार काम कर रही थी। प्लीज़ Himangi जी उसके बारे में बताइए कि ये क्या है?
सर एक्चुअली जहाँ मैं रहती हूँ मेरे खुद के घर में काफ़ी बड़े बड़े दो गार्डन्स हैं। एंड मैं और मेरे हस्बैंड जो वो पेस्ट के सख्त खिलाफ है तो पेस्टिसाइड्स नहीं डालते हम लोग। और यूजुअली गार्डनर जो है आपने देखा होगा वो कटिंग करते हैं पेड़ पौधों की। लेकिन हमने ये ऑब्जर्व किया कि अगर पेड़ पौधों की कटिंग की जाए तो उसके ऊपर ये छोटे छोटे क्रीचर्स नहीं रहते। तो उसके बाद हम दोनों ने डिसाइड किया कि हम अपने गार्डन में फ्रूट्स वेजिटेबल्स या किसी भी तरह में फ्लावर्स है उसमें नहीं डालेंगे। और उसके बाद मैंने इमेंस ग्रोथ देखी है। स्पाइडर्स की, छोटी चिड़िया, इतनी अलग अलग तरह की चिड़िया आती है गार्डन में। तो ये आती है क्योंकि वो स्पाइडर को खाने आती है, caterpillar को खाने आती है, caterpillar भी वहाँ है। तो वो एक life cycle है जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि सिर्फ़ ये दो डिसीज़न लेने की वजह से हम ये सारी ग्रोथ देख पा रहे हैं। तो इसी सीरीज़ में सर एक दिन एक्सीडेंटली क्या हुआ कि मेरा ध्यान गया कि एक butterfly काफ़ी देर से एक पत्ते पे बैठी थी। तो मुझे थोड़ी सी उत्सुकता हुई और मुझे लगा ये मुझे शॉट लेने का बिल्कुल सही मौका है क्योंकि ये हिल नहीं रही है ज़्यादा। तो मैं अपना कैमरा लेके, मोबाइल कैमरा लेके ऑफकोर्स वहाँ गई और जब मैंने देखा तब मैं देख पाई कि वो जो है वो एग्स ले कर रही थी। और ये मेरे लिए बहुत ही मतलब डिफरेंट सी चीज़ थी क्योंकि मैंने इसके बारे में ना देखा था ना सुना था। तो मैंने उसके वीडियो लिए, फ़ोटो लिए and it was not moving क्योंकि obviously it was in the process. तो ये वो 54 डेज़ का जर्नी है, वो एग्स हैच होने तक मैं हर दिन उनके फ़ोटो जो है बिना उसका लाइट ऑन किए मैं क्लिक करती थी डे लाइट में। फिर वो करते करते कैटरपिलर्स आए और फिर मैंने देखा कि वो कैटरपिलर्स को जो है वो स्पाइडर्स खा रहे थे या एंट्स खा रहे थे। तो मुझे बड़ा दुख हुआ जब वो बहुत कम रह गए थे। तब एक दिन मैंने सोचा कि नहीं, मैं इनको अपने आप से इनके नेचर पे नहीं छोड़ूँगी। फिर मैंने उनको एक बॉक्स में डाला, बॉक्स में डाल के अंदर उनके लिए पत्ते डाले, वो छोटे छोटे वो क्रिएट किया उनके लिए। लेकिन करते करते उसके अंदर भी वो होते होते अल्टीमेटली मेरे हाथ में तीन कैटरपिलर्स जो है वो सेफली आए। और इस बीच में लॉकडाउन में हमें अर्जेंटली जो है मालवा भी आना पड़ा, तो मैंने उनको भी कैरी किया अपने साथ साथ और वहाँ पर भी उनके फेवरेट पत्तियाँ ढूंढी क्योंकि वो उस एक पर्टिकुलर ट्री के अलावा, प्लांट के अलावा वो कोई पत्तियाँ नहीं खाती।
ओह!
तो सब लोग हँसते हैं, घर में भी हँसते हैं, लेकिन सर वो कहते हैं ना जुनून हो गया है अभी मुझे वो butterfly बनते हुए तक देखनी है। तो आज 54 डेज हो चुके हैं, दो के कैटरपिलर्स के जो वो प्यूपा बन चुके हैं। सो आई होप कि अगले सेवन डेज के अंदर उसमें से भी हम ब्यूटीफुल बिल्कुल उनकी मदर की तरह हम लोग butterfly को देखेंगे। और सर दूसरा एक और जो मैंने देखा वो था कमांडर butterfly. तो वो कमांडर butterfly के बहुत सारे कैटरपिलर्स एक मुसुंडा करके प्लांट है उसके ऊपर मैंने देखे मेरे ही घर में। तो वो जो है उसको भी मैंने प्यूपा बनने तक उनको रोज ऑब्जर्व किया, देखा और प्यूपा से butterfly भी निकले और एक नहीं कम से कम चार पाँच बार मैंने ये प्रोसेस देखा। और वो भी मेरे लिए बहुत नई चीज थी क्योंकि butterfly का प्रोसेस पूरा स्कूल में पढ़ते हैं क्या है, लेकिन आँखों से उसको हर दिन इन्वॉल्व होना, ऑब्जर्व करना, तो ये बहुत अलग चीज थी। और वो जो है सारे फोटोज और वीडियोस मैंने कैप्चर किए, डाले, तो उसका एल्बम भी शायद आप दिखाएँगे हमारे दर्शकों को।
यस, बिल्कुल, हाँ, एडिटिंग में वो बिल्कुल मिलेगा।
तो वो caterpillar से हाँ सर, वो butterfly जो है वो मैंने देखा कि वो इरप्ट होने के बाद कम से कम 6-7 घंटे तक वो मूव नहीं हो पाती, क्योंकि वो ड्राई होती रहती है और वो बार-बार अपने विंग्स को जो है वो ट्राई करती है कि वो उड़ने का, लेकिन वो फ्लाइट्स ले नहीं पाती। और ये उसका इतना फ्रेजाइल पीरियड होता है सर, इस पीरियड में मैंने देखा उसको क्रैब भी अटैक करते हैं, छोटी चिड़िया भी अटैक करती है, चींटियाँ भी अटैक करती है। तो 2-3 बार ऐसा हुआ कि उनके butterfly के बाहर आने के बाद मैंने उस टहनी को ही उठा लिया कट करके, और फिर मैंने उसको अपने घर में सेफली तब तक रखा जब तक कि उसके विंग्स में अच्छे से लाइफ ना आ सके और वो उड़ने के लिए तैयार ना हो। सो मुझे नहीं पता ये नेचर के अगेंस्ट है या क्या है, क्योंकि वो उनका फूड है, लेकिन सर जिसको आप इतने दिन से ऑब्जर्व कर सकते हो उसको आप इस तरह से नहीं देख सकते। तो मैं उनको बहुत खुशी होती है जब वो butterfly, शायद मैंने आपको एक फोटो भेजी भी होगी जिसमें वो butterfly, मुझे ऐसा लगता है थैंक यू कहने के लिए पता नहीं क्या वो मेरे हाथ पर आकर बैठी थी। पहले तो मैं बहुत डरी, गुदगुदी जैसी भी हुई, और कभी सर है तो अल्टीमेटली वो caterpillar ही, तो वो बहुत अजीब सी फीलिंग थी, लेकिन सर 1-2 मिनट के अंदर मैं सेटल डाउन हो गई और अटैच भी हो गई। वो काफी देर तक बैठी रही, फिर मैंने धीरे से उसको पेड़ पे रखा, फिर वो निकल गई।
ग्रेट। तो आपके एक्साइटमेंट को और खुशी को हम महसूस कर सकते हैं, ये वाकई बहुत ही शानदार रही होगी।
<laughs>
और <clears throat> ये जो आपने एक बात कही कि हाँ घर वाले हंसते हैं, तो थोड़ा सा वो बताइए, क्योंकि ना हमारी MOBILOGRAPHY में एक बहुत ही कॉमन सी चीज है कि घर के लोग ना बड़े परेशान रहते हैं कि अरे भाई क्या photography photography आप करे जा रहे हो, आपने दिग्विजय जी का नाम लिया या फिर जो भी हैं, पारिक जी हैं, अमिताभ जी हैं, सबके घर वाले कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ शिकायत तो करते ही होंगे। तो थोड़ा सा ये बताइए कि घर पे कैसा चल रहा है और उनका सपोर्ट किस तरीके से काम आ रहा है।
सही है। आ, सर सपोर्ट मतलब टेक्निकली अगर मैं सपोर्ट मांगू तो मुझे पूरा मिलता है। लेटेस्ट जैसे मैंने आपको कहा कि मोबाइल अ, मैंने स्विच किया, पहले विंडोज था, फिर ओप्पो था, फिर अ, घर में सबके मोबाइल्स पे मेरा एकाधिकार है अगर कैमरे की बात आती है और कोई मुझे मना नहीं करता है। लेकिन अ, जैसे अभी भी मैंने samsung का जो मैं यूज कर रही हूँ सर, इस, ये तो बहुत ही ऑसम है, इसका तो कैमरा क्वाड कैमरा है। लेकिन अ, जब photography करने की बात आती है तो वो परेशान हो जाते हैं। सर उसका रीजन उनके हिसाब से भी सही है, क्योंकि अब जैसे अगर मैं कहीं घूमने फिरने जा रही हूँ तो मैं उन लोगों के साथ एंजॉय करने की बजाय मेरा ध्यान मोबाइल पे ज्यादा होता है, सिचुएशन पे ज्यादा होता है, आसपास दिख रही चीजों पे ज्यादा होता है, तो हमारा कम्युनिकेशन बंद हो जाता है और मेरा वो सिर्फ मोबाइल के साथ कम्युनिकेशन जो है बाहर एक्सटर्नली वो स्टार्ट हो जाता है। तो ऑब्वियस सी चीज है सर, उनके हिसाब से ये परेशानी की ही बात है। तो कभी-कभी गुस्सा भी होते हैं, कभी दोनों नाराज होते हैं हस्बैंड और बेटा, कभी-कभी खुश भी होते हैं जब मैं उन्हें दिखाती हूँ कि आज मुझे पिक ऑफ द डे मिला है, तो they both appreciate it a lot. वो भी समझते हैं कि photography जो है वो मेरा passion है, हॉबी है। मगर घर वालों का दोनों चीजें हैं सर। शायद मुझे लगता है कभी-कभी मेरी तरफ से भी ज्यादा हो जाता होगा, तो ऐसे वक्त उनका गुस्सा होना भी जायज है। <laughs>
राइट। <clears throat> तो आ, जब आप बाहर कहीं मान लीजिए घूमने जाती हैं, तो जब आप मैक्रो photography नहीं कर रही होती हैं या फिर इस तरीके से आपको butterfly या ये सब नहीं मिल रहा होता, तब फिर आप क्या एक्सपेरिमेंट करती हैं?
आ, सर जैसे हम लोग लास्ट टू लास्ट ईयर भी राजस्थान गए थे घूमने के लिए, तब फिर मेरा ध्यान जो है ना वो स्ट्रक्चर्स पे होता है, बिल्डिंग्स पे होता है जो अलग तरह की है, और सनसेट सनराइज ये पीरियड दोनों मुझे बहुत औसम लगते हैं। आई I mean mean, सबको ही फोटोग्राफर्स के लिए वो पीरियड जो है वो वो मिस नहीं करना चाहता। तो फिर सर नदी है, तालाब है, झील है, कोई स्ट्रक्चर है, तो जो दूर के दिखने वाले सीन है जिनको मैं यूजुअली कैप्चर नहीं करती हूँ, फिर इन सब चीजों पे सर मेरा ध्यान होता है और तब मैं इन चीजों के पीछे जो है वो लगती हूँ।
और एक सवाल जो मैं सबसे करता हूँ, आप लोग, आप भी आम व्यक्ति थी, आपका photography का ऐसा तो बैकग्राउंड भी नहीं था, आपको बहुत मौके भी उस समय बचपन में नहीं मिल पाए थे, बट स्टिल आप इसमें आई। ओके, अभी जो ट्रांजिशन है, इस ट्रांजिशन को आप कैसे देखती हैं? और जो नए लोग आज जिनके पास में मोबाइल हैं और वो सौ फोटो खींचते हैं, उसमें से दो फोटो होती हैं जो काम की होती हैं, तो उन लोगों के लिए ना आप क्या कहना चाहेंगे कि ना how to go about photography?
बराबर। Sir इसमें एक चीज तो सबसे पहली चीज जो मुझे जरूरी लगती है वो है passion. अगर आपके अंदर passion है, लर्न करने की इच्छा है, तो आप बिल्कुल सीख सकते हो। जैसे मैंने कहा इस ग्रुप में इतने लोग हैं तो आप उनको देख के हर एक की स्टाइल, हर एक का तरीका, वो सब चीजें देख देख कर आप जो है अपने अंदर इंप्रूवमेंट ला सकते हैं। और शुरुआत सबकी जो है वो ऐसी ही होती है सर, मेरी भी हुई, क्योंकि मैं भी एक चीज के ऑब्जेक्ट के जो है वो दस दस बीस बीस फोटो मुझे लेने पड़ते हैं, तब कहीं जाके मुझे लगता था कि हाँ ये थोड़ा सा ठीक है, और मैं खुद ही अपने काम से कभी हैप्पी नहीं होती थी। मुझे लगता था नहीं अभी भी वो एंगल नहीं आया, ये वैसा नहीं दिख रहा है जैसे मुझे चाहिए। लेकिन वो कहते हैं ना करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, तो ये बिल्कुल वैसा ही है। आज करते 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 जब मैं कोई चीज देखती हूँ तो मेरे दिमाग में परफेक्टली वो अपने आप आ जाता है कि शायद मुझे ये ये एंगल सबसे सही है। तो अब मुझे उतने क्लिक्स की जरूरत नहीं पड़ती जितनी पहले पड़ती थी। तो आप शुरुआत में जो है ना आपको अपने फोटोज बहुत ऑर्डिनरी लगते हैं, आपको कभी-कभी डिप्रेशन होता है, अरे ये मैं इतने लोगों का काम देख रही हूँ, मेरा ऐसा क्यों नहीं हो रहा है। तो आपने अगर उस वक्त गिव अप कर दिया तो आप कभी लर्न नहीं करेंगे। सो साइकिल सीखते वक्त इतनी बार गिरते, चोट लगती है, अगर हम गिव अप कर देते तो हम कभी नहीं सीख पाते। तो ये भी वैसा ही है, आप अपने उस जुनून को अपने अंदर हॉबी को जो है वो रखिए और ट्राई करते रहना मुझे लगता है बहुत जरूरी है। ये आप दूसरों के लिए नहीं, खुद के लिए। जब मैं अलग-अलग एंगल से एक्सपोजर दे के कैमरा की सेटिंग्स मैं ट्राई करती हूँ, मुझे उनमें बहुत कुछ टेक्निकलिटी नहीं मालूम, लेकिन मैं उनको ट्राई करती रहती हूँ, मैं खुद ही अपने फोटोज को ध्यान से ऑब्जर्व करती हूँ, तो मुझे समझ में आता है कहाँ गलत हो रहा है, कहाँ ज्यादा हो गया, कहाँ कम होना चाहिए था, ये कैसे शूट करना चाहिए था, मैंने क्या मिस किया। तो अगर आपके अंदर लगन है तो मुझे नहीं लगता सर कुछ भी डिफिकल्ट है। लेकिन आपको निगेटिविटी भी आती है, कभी-कभी डिप्रेशन भी आता है, जैसे मैंने कहा, क्योंकि आपको लगता है सर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मेरा बहुत मूड है फोटो खींचने का, लेकिन मुझे कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं मिल रहा है, कोई स्पाइडर अपने इसमें से बाहर ही नहीं आ रही है, कोई चिड़िया मुझे मुंह ही नहीं दिखा रही है, कोई फूल बिल्कुल वैसा खूबसूरत दिख ही नहीं रहा है जैसे मुझे चाहिए। तो वो दो तीन घंटे भी मेरे वेस्ट हो जाते हैं, मैं घर के अंदर आती हूँ और मैं दुखी हो जाती हूँ, अरे मेरे मन मुताबिक नहीं हुआ। और कभी-कभी तो सर एक्सीडेंटली ऐसा होता है, मैंने जस्ट स्टेप आउट किया घर के बाहर और सामने एक butterfly आके बैठ गई।
और वो बिल्कुल जैसे मुझे फ़ोटो देने के लिए आके बैठी है कि चलो फ़ोटो लो। मैं फ़ोटो क्लिक कर रही हूँ, एक दो भी नहीं हुई सर, इतने अच्छे पिक्चर्स आए और वो उड़ भी गई कि इसके पहले कि मैं सोच भी पाऊँ मैंने क्या क्लिक किया, वो चली भी गई। तो ऐसा भी होता है, वैसा भी होता है। So you have to be prepared for both.
Right और <clears throat> बात एडिटिंग की हम थोड़ी सी कर लेते हैं। आप अब जैसे अब आपको भी एडिटिंग समझ में आई कि ना एडिट किया जाता है, इसका कंट्रास्ट, ब्राइटनेस लेवल, सैचुरेशन, आप किस हद तक एडिटिंग करना पसंद करती हैं, ये बताइए।
सर मैंने हर चीज एक्सप्लोर की है, मैंने हंड्रेड परसेंट एडिटिंग भी की है जिसमें पिक्चर को पूरा रिवर्ट कर दिया है, डे का नाइट बना दिया, नाइट का डे बना दिया, कलर्स पूरे ट्राई किए, मैंने कोई चीज नहीं छोड़ी सर। और ये मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं पता था, लेकिन इस ग्रुप से जुड़ने के बाद जब मुझे पता चला कि एडिटिंग के ऐसे ऐप्स होते हैं जिसमें आप चीजों को चेंज कर सकते हैं, तो सर एक पीरियड मेरा भी था जिसमें मुझे लगता था कि मैं हर चीज को कन्वर्ट कर दूं। मैंने एक एक फोटो के सर दस दस पंद्रह पंद्रह भी एडिटिंग अलग अलग करके खुद अपने फोटोज में कंपेयर करती थी कि ये फोटो में ज्यादा अच्छा लग रहा है, वो लग रहा है। और जैसे मैंने आपको कहा कि सर वो जब लर्निंग पीरियड होता है, एक्साइटमेंट होता है, तब मैंने, जैसे मैंने आपको कहा कि मैंने कोई चीज नहीं छोड़ी, फिर वो चाहे स्नैपसीड से किया हो, चाहे पिक्सार्ट से किया हो, फोटोशॉप एडिटर से किया हो। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा कि सर शुरुआत में आपके पिक्चर्स जब इतने अच्छे नहीं होते ना, तब आपको एडिटिंग की जरूरत महसूस होती है, क्योंकि आपको लगता है मेरा सीधा क्यों नहीं आया फोटो, तो अब मुझे वो सीधा भी करना है, नहीं ये पीछे लाइट क्यों कम क्यों आ रही है। और सर कभी-कभी क्या होता है दिक्कत कि जो मैंने देखा था वो मुझे फोटो में नहीं दिख रहा है। मैंने कोई बहुत ऑसम सा, मान लीजिए कोई डिफरेंट से स्पाइडर है, मैंने फूल पे देखी और मुझे वो बहुत गजब की लगी, मैंने वो फोटो खींच भी लिया, लेकिन फोटो में वो स्पाइडर जो है ना, वो फूल सब चीजें मिलके एक हो गया है। अब मुझे समझ नहीं आता है कि मैं वो स्पाइडर को उठकर कैसे दिखाऊं, वो सारी चीजों में उठकर कैसे है, क्योंकि मेरी आंखों ने तो सिर्फ उस पर फोकस किया लेकिन वो फोटो में नहीं हो रहा है। तो इस वक्त मुझे एक जो चीज पसंद आती है वो ब्लरिंग। तो फिर आप बाकी चीजें जो है इधर आप उनको ब्लैक व्हाइट में कर, कन्वर्ट कर दीजिए, सेपिया में कन्वर्ट कर दीजिए, या फिर आप उनको ब्लर कर दीजिए। तो ये एक टूल है जिसको मैं, मैं कह सकती हूँ कि मैं काफी बार इस्तेमाल करती हूँ। लेकिन बाकी अब चीजों से मैं थोड़ा सा वो हो चुकी हूँ कि सैचुरेशन मेरा भी आ गया है कि हाँ ये इतने सारे एक्सपेरिमेंट्स करके देख लिए सर। मेरे मोबाइल में आई थिंक तीन चार हजार के ऊपर फोटो है, तो मैंने एक ही फोटो को बहुत चीजें ट्राई की, जैसे मैंने आपको कहा कि, अ, कलर्स चेंज करके देखे, ब्लैक एंड व्हाइट करके देखा, सिलेक्टिव कलर का जो ऑप्शन है वो करके देखा, उसमें एच डी आर ऑप्शन यूज करके देखे। तो अभी कर करके थोड़ा सा ये भी हो जाता है कि फोटो क्लिक करने के बाद लगता है कि ये एक ही चीज है, ये थोड़ी सी करने की जरूरत है। और, अ, मोबाइल कैमरे आजकल से बहुत अलग-अलग तरह के हैं, तो आप अगर सही कैमरा मोबाइल का चुनते हैं, जैसे मैंने अभी लेटेस्ट जो samsung का खरीदा है, मुझे एडिटिंग के ना के बराबर जरूरत है, क्योंकि उसकी पिक्चर क्वालिटी अपने आप ही इतनी अच्छी है कि जो मैं देखती हूँ most of the time I am satisfied with what I am clicking.
और क्या आपके घर के लोग और स्टूडेंट्स इंस्पायर हुए आपकी photography से?
हाँ सर, मेरे स्टूडेंट्स हैं जो रेगुलरली देखते हैं, उसमें से कुछ एक MOBILOGRAPHY ग्रुप में भी मेरी वजह से आए।
अच्छा, वाह।
और uh, मैं यूजुअली uh, ये जो पिक्चर्स है मैं अपने स्टेटस पे कभी-कभी रखती हूँ, तो स्टूडेंट्स कुछ-कुछ मुझे आकर कभी-कभी कहते हैं कि मैम ये पिक्चर बहुत ऑसम थी, या फेसबुक पे मुझे कमेंट्स आते हैं, या बच्चे कुछ-कुछ जो पास आउट है वो बहुत बार मुझे लिखते भी है कोई फोटो देखने के बाद कि मैम या आपने पर्सनली वो मुझे फोन पे लिखते हैं व्हाट्सएप पे कि मैम ये फोटो बहुत ऑसम थी, या आपने कैसे किया। या और सर सबसे बड़ी बात बताऊं तो मेरे स्टूडेंट से भी ज्यादा मुझे मेरे फ्रेंड्स और मतलब जो रिलेटिव्स हैं उनसे बहुत अप्रिसिएशन मिला, और वो बहुत काउंट करता है क्योंकि सर जिन जो लोग आपकी लाइफ में मैटर करते हैं जब वो तारीफ करते हैं या तो बहुत खुशी महसूस होती है। मतलब ये एक क्रिएशन वाली चीज है कि वो दिख सबको रहा है, मगर जो एंगल मैंने पकड़ा शायद उससे आपको पता चलता है शायद मैं दूसरों से डिफरेंट हूँ। तो जब लोग अप्रिशिएट करते हैं बहुत खुशी महसूस होती है, तो बूस्टअप मिल जाता है और आगे काम करने के लिए।
आपने क्या कभी फोटोग्राफ्स को किसी कंपटीशन में भेजा है या कुछ प्राइजेस मिले हों, कुछ ऐसा हुआ है क्या?
सर आज तक नहीं किया, लेकिन मुझे बहुत से मेरे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने मुझे अलग-अलग टाइम पर ऐसे लिंक्स भेजे कि तुम यहाँ क्लिक करो और इस लिंक पे ट्राई करो, लेकिन अभी तक सर सच कहूँ तो मुझे ऐसा लगता है अभी और काम करना बाकी है, और लर्न करना बाकी है, और खुद पर काम करना बाकी है, और भी बहुत सी चीजें ट्राई करना बाकी है। तो मैं अभी तक सर वो सेटिस्फेक्शन लेवल पे नहीं हूँ। जिस दिन मुझे लगेगा कि हाँ अभी मैं हंड्रेड परसेंट अंदर से कॉन्फिडेंट हूँ, सेटिस्फाइड हूँ कि ये फोटो जो है मुझे कॉन्टेस्ट के लिए भेजना चाहिए, तो डेफिनेटली I will try.
Great. तो काफी सारी बातचीत हमने आज की है और आपने इतना समय निकाला, आपको बहुत बहुत शुक्रिया Himangi जी। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप जल्दी किसी एक ऐसी सीरीज पे काम कर रही होगी जिसके बारे में बात करने के लिए हमें फिर से नया एपिसोड तैयार करना पड़ेगा, तो प्लीज तब भी टाइम जरूर से निकालिएगा।
बिल्कुल जरूर।
MOBILOGRAPHY ग्रुप के सदस्यों के लिए क्या आपका कोई संदेश है?
आ, सर मैं एक ही चीज कहना चाहती हूँ, इसमें बहुत से लोग हैं जिनको मैं देखती हूँ कि वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, कमेंट्स करते हैं, हमारी गलतियां दिखाते हैं, तो ये चीजें मुझे बहुत अच्छी लगती है क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ हर कोई लर्नर है। तो अगर हम एक दूसरे की चीजों को पॉजिटिवली ले और हम सजेशंस कर दे उन्हें, सर अभी भी जैसे मैं पर्सनली जानती नहीं, लेकिन किसी का फोटो देखकर अगर मुझे लगता है कि नहीं ये फोटो में ये एक चीज अगर ठीक की जा सकती तो ये फोटो ऑसम होता, तो अगर हम उसको welcome कर सके खुले दिल से और हम एक दूसरे को सजेशंस दे सके। और सर सबसे ब-, जरूरी बात है कि आपको एक्सपेरिमेंट्स करना है, आपको सिर्फ अपने ही एरिया में नहीं बल्कि दूसरे एरिया भी एक्सप्लोर करने हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए। मैं तो ये कहती हूँ सर ये हॉबी शायद मुझे बीस पच्चीस साल पहले समझ में आती तो शायद मैं फोटोग्राफर ही होती, क्योंकि कहते हैं ना choose a job you love and you will never have to work a day in your life. तो अब मैं अभी भी कहती हूँ जो ग्रुप में लोग हैं वो इसको सीरियसली ले, देखे, टाइम पास की तरह ना देखे। हो सकता है यही उनका करियर बन जाए और इसी में वो कुछ ऐसा कर जाए कि हम भी महसूस करें फख्र से कि हाँ हम भी इसी ग्रुप का हिस्सा है। तो एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए, क्लिक करते रहिए, एडिटिंग करते रहिए, खुद के शौक के लिए कीजिए, दूसरों को कुछ अच्छा दिखाने के लिए कीजिए, अप्रिसिएशन मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा, उसके लिए कीजिए, आपको बहुत सुकून मिलेगा।
Great, so nice of you Himangi ji, thank you, thank you. और हम एपिसोड का अभी समापन करते हैं।
Thank you very much sir.
दर्शकों, आपको ये बातचीत में वाकई मजा आया होगा और ये जो टॉक शो है इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि हम उन सदस्यों से रूबरू हो पा रहे हैं जिनके हमने अभी तक सिर्फ फोटोग्राफ्स ही देखे थे। हम्म, ये एक बहुत ही मजेदार सी चीज हो रही है। तो प्लीज आपका फीडबैक हमें जरूर से दीजिए, MOBILOGRAPHY ग्रुप में आइए, फोटो डालिए, आप खुल के एक्सपेरिमेंट कीजिए। जैसा अभी Himangi जी ने बोला कि एक्सपेरिमेंट कीजिए, तो आप घबराइए नहीं, झिझकिए नहीं, आप खुल के फोटो डालिए, फीडबैक से बुरा मत मानिए, वो आपकी ग्रोथ के लिए ही है। और प्लीज जरूर से आप दूसरों को मोटिवेट कीजिए, ये भी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। तो इसी के साथ हम एपिसोड समाप्त करते हैं। बने रहिए MOBILOGRAPHY के साथ, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो अपने दोस्तों को दिखाइए और एक्सपेरिमेंट कीजिए। Thank you, happy clicking.
Thank you.